नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel BAMS tutorial में। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं चरक संहिता के चिकित्सा स्थान का प्रथम अध्याय। तो आज हम बात करेंगे इस वीडियो में रसायन चिकित्सा के बारे में। इससे पहले हम बात कर चुके हैं कि हम जो BAMS सेकेंड ईयर की चरक संहिता के बारे में हम बात कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं कि आपके थर्ड ईयर की चरक संहिता के टॉपिक्स के बारे में और इसी की सीरीज़ के बारे में। तो सेकंड ईयर की सीरीज़ हम बना चुके हैं, अगर आपने नहीं देखी तो आप हमारे टेलीग्राम पर प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं रसायन चिकित्सा के बारे में इस अध्याय में। तो हम बात करें तो रस, जो चिकित्सा स्थान है वो चरक संहिता का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है और इसके रसायन चिकित्सा के बारे में हम बात करते हैं और इसी के बाद हम वाजीकरण चिकित्सा के बारे में भी बात करेंगे। तो हम आपको बता दें कि इंद्रिय स्थान के बाद हम अभय आमलकीय रसायन पाद की व्याख्या की जाएगी। मतलब हमारे कहने का मतलब ये है कि रसायन चिकित्सा में हम चार पाद अथवा उप अध्याय है जिसको हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो हम आपको बता दें कि जो रसायन चिकित्सा है इसके हम चार पाद और इसमें जो हमें तिरसठ योग बताए गए उनके बारे में ही हम इन अध्यायों में पढ़ेंगे। इसका डिवीज़न हमने चार पार्ट में किया है। तो वो क्या क्या है? वो है अभ्यामलकीय, प्राणकामीय, कर प्रचितीय और Ayurveda सम उत्थानीय। ठीक है, तो इनके बारे में ये चार चार पाद व उप अध्यायों के बारे में हम इसमें वर्णन करेंगे रसायन चिकित्सा में। ठीक है, तो हम देखते हैं सबसे पहले कि हम किस सीरीज से हम कैसे कैसे पढ़ते आ रहे हैं। देखो, जैसे कि आप सभी को पता है कि Ayurveda का जो प्रयोजन क्या है कि रोगों को दूर करना और स्वास्थ्य व्यक्ति के स्वास्थ्य को बनाए रखना, ये हमारे Ayurveda का प्रयोजन है। तो हम शुरू से कैसे पढ़ते आ रहे हैं, हमने सबसे पहले चरक जो संहिता है उसमें हमने सूत्र स्थान पढ़ा था, जिसमें सभी जितने भी पूरी जो चरक संहिता है उसके सभी सूत्रों के बारे में हमने पढ़ा था कि कौन-कौन से टॉपिक्स हम पढ़ेंगे और कैसे उसको बाद में डिटेल्स में पढ़ेंगे। फिर हमने इसमें पढ़ा था निदान स्थान के बारे में, जो रोगों के लक्षण वगैरह इन सब के बारे में हमने पढ़ा था। फिर हमने शारीरिक स्थान के बारे में पढ़ा, फिर हमने विमान स्थान के बारे में पढ़ा और लास्ट में हमने ये पढ़ा कि किन किन इंद्रिय स्थान में हमने ये पढ़ा था किन किन रोगियों की चिकित्सा नहीं करनी चाहिए। और अब हम शुरू करते हैं चिकित्सा के बारे में। तो चिकित्सा का वर्णन करने से पहले हमने काफ़ी सारे जो स्थान हैं उनको कवर अप किया था, इसलिए अब हम बात करते हैं चिकित्सा स्थान के बारे में।
तो आगे आगे हम समझते हैं कि चिकित्सा का अर्थ क्या होता है। इन सब के बारे में जानने से पहले मैंने आपको बता दिया कि इस चिकित्सा रसायन जो रसायन अध्याय है, रसायन चिकित्सा है, जिसमें हमने चार पार्ट पढ़ेंगे, हम चार उपाध्याय पढ़ेंगे। तो इन उपाध्यायों के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। अब हम बात कर लेते हैं इनके बेसिक कवरअप के बारे में। तो बेसिक के बारे में हम आपको बता दें कि चिकित्सा का अर्थ क्या होता है। चिकित्सा का अर्थ होता है रोग निवृत्तिजनक व्यापार, अर्थात जिस व्यापार के कारण रोग शांत हो जाए या रोग उत्पन्न ना हो, उसे हम क्या कहते हैं? चिकित्सा। चिकित्सा हम किसे कहते हैं? चिकित्सा हम कहते हैं रोग निवृत्तिजनक व्यापार, मतलब अर्थात जिसके द्वारा रोग उत्पन्न ना हो या ऐसी कोई क्रिया जिससे जो हमारे शरीर में उत्पन्न रोग है वो भी शांत हो जाए, तो उसे हम क्या कहते हैं? चिकित्सा कहते हैं। तो अब अमल के शुरू करते हैं हम, जिसमें हम सबसे पहला टॉपिक पढ़ते हैं भेषज के पर्याय। भेषज के पर्याय को हम देखते हैं इसके श्लोक के माध्यम से, क्योंकि जो हमें श्लोक में दिया गया है वही सारी चीज़ें यहाँ पे हमें पढ़नी है। तो कैसे आप ये श्लोक बहुत इजीली लर्न कर सकते हैं। जैसे देखिए, हम बात करते हैं जो चिकित्सा स्थान का प्रथम अध्याय का तीसरा श्लोक है ये, इसके बारे में चिकित्सितम व्याधिहरम पथ्य साधन औषधनम प्रायश्चित प्रशमन प्राकृतिक स्थानम और हितम। तो ये सारे क्या है, ये हमें भेषज के पर्याय बताए गए हैं। तो एक एक को करके हम डिटेल में समझते हैं। तो भेषज के पर्याय हमें कितने बताए गए हैं? नौ भेषज के पर्याय यहाँ पर इस श्लोक के माध्यम से हमें बताए गए हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि जो भेषज का जो पर्याय है, भेषज को चिकित्सक क्यों कहते हैं। देखो, भेषज का एक सामान्य अर्थ क्या होता है? औषध। और औषध का कार्य क्या होता है कि रोगों को दूर करना, ठीक है। तो चिकित्सक, चिकित्सक क्यों कहा गया है इसे? क्योंकि ये रोग को दूर करने वाला होता है, अर्थात चिकित्सा में प्रयोग किया जाता है औषध का, इसलिए हम इसे चिकित्सित भी कहते हैं। सेकंड हम बात करते हैं व्याधि हर के बारे में। तो व्याधि हर भेषज को क्यों कहा गया है? क्योंकि ये जो व्याधि होती है, व्याधि हर मतलब व्याधि को हरने वाला, इसलिए इसे व्याधि हर भी कहते हैं। थर्ड हम बात कर लेते हैं पथ्य के बारे में। पथ्य के बारे में हम बात करते हैं पथि इति हितम पथ्यम, मतलब जो पथ मार्ग के लिए हित करो, अर्थात जो हमारे स्रोतस है उनके लिए हित करो, हमारे शरीर के लिए विरुद्ध ना हो, हमारे शरीर में अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए, तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? पथ्यम। फोर्थ हम बात कर लेते हैं साधन के बारे में। तो वैद्य औषध के द्वारा आरोग्य साधन करता है, मतलब जो वैद्य होता है वो औषध जो हमें देता है, जो हमें दवाई देता है, उसी से हमें क्या प्रदान होता है?
एक आरोग्य प्रदान होता है। तो ये बीच में साधन है, क्योंकि वैद्य क्या कर रहा है, रोगी को क्या दे रहा है, औषध, जिसके कारण वो क्या हो रहा है, ठीक हो रहा है। तो ये बीच में साधन का कार्य भी करता है, इसलिए इसे साधन भी कहते हैं। फिर हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं औषधनम के बारे में, कि इसे औषधम भी कहते हैं। औषध किस लिए कहते हैं, क्योंकि औषधियाँ व्याधि में हितकर होती है, इसलिए भेषज को औषध भी कहते हैं। फिर हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं प्रायश्चित के बारे में। तो प्रायश्चित अथवा पाप कार्य करने से क्या होता है, रोग उत्पन्न होता है और उस रोग को दूर करने करता है, क्या करता है, भेषज, इसलिए इसको प्रायश्चित भी कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रशमन। प्रशमन किस लिए कहा जाता है, क्योंकि वो ये शारीरिक दोषों को या रोगों को शांत करता है, इसलिए इसे प्रशमन भी कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्राकृतिक स्थानम के बारे में, स्थापन के बारे में। ये क्या करता है, जो हमारे शरीर में दोष, धातु, मल आदि होते हैं उनको समक्रिया में ला देता है। मतलब हमने क्या बात की थी, रोग कैसे उत्पन्न होते हैं। सबसे पहले हमारे Ayurveda का सार ही क्या है कि हम फर्स्ट ईयर में पढ़ते आ रहे हैं कि जो दोष धातु जो होते हैं उनमें विकृति उत्पन्न होने से या उनका क्षय या वृद्धि होने से शरीर में दोष उत्पन्न होते हैं। तो ये क्या करता है, उनको समअवस्था में लाता है। और हितम, हितम इसलिए बताया गया कि जो हम जीवधारी होते हैं, औषध जो होती है वो हमारे लिए लाभकारी होती है, इसलिए हम औषध को हितम भी कहते हैं। अर्थात हमने यहाँ पे औषध के नव पर्याय के बारे में हमने जान लिया है। अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि भेषज कितने प्रकार की होते हैं। अब देखिए, इसमें सबसे पहले एक मेन बात मेन बात करते हैं कि जो रसायन और वाजीकरण चिकित्सा है उसमें रसायन चिकित्सा की प्रधानता है। मतलब कि जो रसायन और चिकित्सा है उसमें हम रसायन चिकित्सा को प्रधानता देते हैं, क्योंकि इसीलिए हमने प्रथम अध्याय रसायन चिकित्सा का वर्णन किया है। ठीक है, तो हमने हमारा बताने का यहाँ पे क्या मतलब है कि जो रसायन और वाजीकरण चिकित्सा है उसमें से सबसे ज़्यादा प्रधानता किसे दी गई है, रसायन चिकित्सा को दी गई है, क्योंकि रसायन चिकित्सा क्या करती है, रोगों में भी हितकारी होती है और शरीर को स्वस्थ बनाए रखती है। ये हमारी Ayurveda के दोनों प्रयोजन को मतलब दोनों प्रयोजन क्या करती है, सिद्ध करती है। इसलिए हम रसायन चिकित्सा को प्रधानता देते हैं और इसलिए ही इसका प्रथम अध्याय में वर्णन किया गया है। अब हम बात कर लेते हैं भेषज के दो प्रकार के बारे में। तो भेषज, यहाँ पे भेषज के हमने नव पर्याय के बारे में बात कर ली है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भेषज के दो प्रकार के बारे में। तो हमने यहाँ पे भेषज के दो प्रकार बतलाए गए हैं, स्वास्थ्य ओजकरम, मतलब जो स्वास्थ्य व्यक्ति है उसके ओज को बढ़ाने वाला, स्वास्थ्य ओजकरम, मतलब क्या कहने का मतलब है, स्वास्थ्य व्यक्ति के ओज को बढ़ाने वाला या उत्तम भाव को बढ़ाने वाला क्या होता है, भेषज होता है। अर्थात दूसरे प्रकार का भेषज कौन सा होता है, जो आतर्स्य रोगानुत, मतलब रोग आक्रांत, मतलब जो रोगी है उसके रोगों को दूर करने वाला होता है। तो भेषज दो प्रकार की होती है, एक तो स्वास्थ्य पुरुष के उत्तम भाव को बढ़ाने वाला हो और दूसरा रोगी व्यक्ति के रोगों को दूर करने वाला हो। तो ये हमने दो प्रकार से औषध को यहाँ पे बतलाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ओज जो है वो विशेष कर से रोगी का, मतलब जो कोई भी व्यक्ति है उसके शरीर में जो ओज है वही शरीर का सबसे बड़ा उत्तम भाव हमने माना जाता है। तो इसलिए इसे ऊर्ज शब्द से यहाँ पे बताया गया है, स्वास्थ्य ऊर्जकर, ठीक है। तो ये सारी बातें हम बता चुके हैं। अब सेकेंडली हम बात करते हैं अभेषज के दो प्रकारों के बारे में कि अभेषज भी दो प्रकार की होती है। तो देखिए आप, अभेषज कौन सी होती है? बादन और सानुबादन, अर्थात अल्पकालिक अपथ्य से रोग का होना, और दूसरा होता है सानुबादन का मतलब दीर्घकालिक अपथ्य से रोग का होना। यहाँ पे कहने का अर्थ क्या है कि यहाँ पे ये कहना चाहता है कि हमने कुछ दिन के लिए, मतलब थोड़े ही समय के लिए अभेषज का सेवन किया। अभेषज क्या है, सबसे पहले हम इसके बारे में बताते हैं कि ये वो द्रव्य होते हैं जो धातु को, दोषों को दूषित कर देते हैं शरीर में, जैसे विष हो गया, ठीक है। तो ये सारे क्या होते हैं, अभेषज में आ जाते हैं, ठीक है। और भेषज कौन से होते हैं, जो रोगों को दूर करे। अभेषज कौन से होते हैं, वो द्रव्य होते हैं जो रोगों को बढ़ाए, अर्थात रोग उत्पन्न करे, उन्हें अभेषज कहते हैं। और भेषज किसे कहते हैं, जो रोगों को दूर, मतलब जो रोगों को दूर करे उसे भेषज, और जो रोगों को बढ़ाए उसे अभेषज, ठीक है। तो इसकी तुलना हम किससे भी कर सकते हैं कि जो द्रव्य में हम तीन प्रकार के द्रव्य पढ़ के आए हुए हैं उनसे हम इनकी तुलना कर सकते हैं, जो कि दोष प्रशमन, धातु प्रदूषण और स्वास्थ्य हितकर, इन तीनों के बारे में हम द्रव्य विज्ञान में भी पढ़ के आए। तो इन सबसे हम अभेषज और भेषज को बीच में तुलनात्मक भाव देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बादन के बारे में, अर्थात बादन कौन सी होती है, जो तत्काल कष्ट उत्पन्न करे, मतलब क्या होती है, ये सद प्राणघातक होती है। जैसे कि विष, हमने एकदम से विष को पी लिया तो वो क्या करेगा, वो प्राण के लिए घातक होगा। जैसे अग्नि, वज्र, शस्त्र आदि के समान इसको बताया गया है, जो एकदम से क्या करती है कि आ, आ, एकदम से ही तत्काल बिल्कुल कष्ट उत्पन्न कर देती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, बादन कहते हैं। और साबादन कौन सी होती है, जो काल के अंतकाल, जैसे कि आपने क्या किया कि आप धीरे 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 उस चीज़ों को ले रहे हैं, तो वो क्या है, एक सानुबादन है, ठीक है। तो ये सब हो गई तो इससे हमने इनको पढ़ लिया है जो दीर्घकालिक रोग उत्पन्न करे। जैसे कि हम सो रहे हैं, सो रहे दिन में हमने जो दिवा शयन है वो हमने जारी रखा, जिसके कारण क्या हुआ कि धीरे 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 वो हमारे अंदर आलस्य, गौरवता, ये सारी चीज़ें उत्पन्न होने लगी कि तो लेकिन उसके लिए थोड़ा कालांतर ये चीज़ें होगी, एकदम से नहीं होगी। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे बताने का अर्थ ये था। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं स्वास्थ्य उच्चकर तत्तुल्य तत्वृषम तद रसायनम। अर्थात यहाँ पे कहने का मतलब ये है जो औषधि स्वास्थ्य में उच्च उच्चकर मतलब ओज तथा प्रस्थ मतलब उत्तम, सबसे उत्तम चीज़ को क्या कहा जाता है, प्रशस्त्र। ठीक है, भाव को बढ़ाने वाली होती है, वही क्या होती है, वृष या रसायन होती है। तो हम रसायन को क्या कहते हैं, वृष भी आ, मतलब जो वृष होती है वाजीकरण अर्थात रसायन होती है। तो वृक्ष को हम वाजीकरण भी कहते हैं। तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि जो औषधि स्वस्थ व्यक्ति में ओज को और उसके जो प्रस्थ भाव को बढ़ा बढ़ाने वाली होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, वृक्ष या रसायन कहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं रसायन की डेफिनेशन के बारे में। लाभोपायो ही श स्थानांतरित रसादीना रसायनम, मतलब यहाँ पे हमारा कहने का अर्थ क्या है कि उत्तम रस आदि धातुओं को प्राप्त करने का जो उपाय है उसे हम क्या कहते हैं, रसायन कहते हैं। अर्थात जिस जिसके कारण जो उत्तम रस और शरीर में धातुएं हमें प्राप्त होती है उसे हम क्या कहते हैं, रसायन कहते हैं। यहाँ पे हमने ये चीज़ें मानी गई है कि रसायन की हमने डेफिनेशन क्या दी है कि उत्तम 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 रसादि धातुओं को प्राप्त करने का जो साधन होता है उसे हम रसायन कहते हैं या जो उपाय होता है। अर्थात यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि जिससे जो शरीर में है जो रस आदि धातु है वो अच्छे प्रकार भली भांति बनी रहे और जो हमारे शरीर है वो स्वस्थ रहे। तो ये सब गुणों की प्राप्ति हमें जिस उपायों के कारण प्राप्त होती है उसे हम क्या कहते हैं, रसायन कहते हैं। रसायन से क्या होगा कि शरीर में क्या रहेगा, उत्तम रस रक्त आदि धातुएं बनी रहेगी, जिससे ना तो वृद्धावस्था आएगी और ना ही रोग उत्पन्न होंगे। तो इसे हमने क्या कहा है, रसायन कहा है। ठीक है, तो रसायन क्या करता है, हमारी वृद्ध अवस्था को दूर करता है और औषधि जो औषधि वृद्ध अवस्था को दूर करने वाली हो अर्थात हमारी आयु स्मृति आदि को बनाए रखे उसे हम क्या कहते हैं, रसायन कहते हैं। तो रसायन क्या करता है, व्याधि का विनाश भी करता है अर्थात वृद्ध अवस्था को दूर भी करता है। तो ये रसायन के मुख्य कार्य भी है। तो अब हम इसके रसायन के गुणों के बारे में बात करेंगे। दीर्घम आयु समिति मेधाम आरोग्यम तरुण व्यय प्रभावर्ण सवृद्ध देह इंद्रिय बलम परम। अर्थात रसायन भेषज का सेवन करने से मनुष्य क्या होता है, दीर्घ आयु, स्मरण शक्ति, मेधा, आरोग्य, तरुण अवस्था, प्रभा, वर्ण, स्वर आदि का उदार होना तथा देह व इंद्रियों में उत्तम बल की प्राप्ति होना, वाक सिद्धि होना। तो ये सब क्या है, ये सभी जो है वो इन सभी गुणों की प्राप्ति होती है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि देखिए जो हम रसायन औषध है उनका सेवन करने से क्या होता है, मनुष्य की जो है वो आयु में वृद्धि होती है, उसकी स्मरण शक्ति अच्छी होती है, वो आरोग्य रहता है, अर्थात उसके अंदर रोग उत्पन्न नहीं होते हैं, जो उसकी स्वास्थ्य अवस्था है वो बना बनी रहती है। प्रभा, वर्ण, स्वर ये आदि सब उसमें उदार रहते हैं। देह और इंद्रियों में बल की प्राप्ति होती है, वाक सिद्धि, कांति आदि गुणों की प्राप्ति होती है। तो ये सभी क्या हो गए, ये हमें रसायन के गुण हो गए। अब हम बात कर लेते हैं वाजीकरण की परिभाषा के बारे में। जो भे जो भेषज अपथ्य संतान पुत्र पौत्र परपौत्र आदि का विस्तार करने वाला हो, जिससे शरीर में रस रक्त मांस आदि की पुष्टि होती है। तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि भेषज, यहाँ पे हमारा कहने का मतलब क्या है कि जो भेषज, यहाँ पे कहा गया है कि जो भेषज क्या होती है, जिस भेषज के कारण हमें संतान की प्राप्ति होती है और मतलब कि शरीर में मैथुन करने की क्षमता उत्पन्न हो जाती है और शुक्र का क्षय नहीं होता है, अर्थात जिसे मतलब क्या होता है, शुक्र का क्षय नहीं होता, शुक्र की वृद्धि होती है, उसे हम क्या कहते हैं, वाजीकरण कहते हैं। अभेषज क्या है, असेव्य है, मतलब औषधि के विपरीत जो द्रव्य या कर्म होता है उसे अभेषज कहते हैं। मतलब जो औषधि है जो वो कार्य करती है उससे अपोजिट जो कार्य होता है उसे अभेषज कहते हैं और इसका कभी भी सेवन नहीं करना चाहिए। जो अभेषज होते हैं उनका कभी भी सेवन नहीं करना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक की बात हम नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, इसके पार्ट टू में। पार्ट वन में हमने काफ़ी सारे टॉपिक्स डिस्कस किए हैं, तो ठीक है फिर।